Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
So hey guys, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, अभी जो आपने वीडियो के स्टार्टिंग में बर्थडे स्टेटस वीडियो देखा है, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम कुछ इसी तरह का बर्थडे व्हाट्सएप स्टेटस का वीडियो बनाने वाले हैं। तो गाइस, अगर आप भी अपनी फ़ोटोज़ लगाकर कुछ इस तरह का बर्थडे स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक ज़रूर देखते रहना। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इस एप्लीकेशन का नाम है Alight Motion और आज की इस वीडियो को हम Alight Motion एप्लीकेशन से ही बनाने वाले हैं। अगर आपके पास Alight Motion एप्लीकेशन नहीं है तो इसको सिंपली मेरे Telegram चैनल से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। मैंने अपने Telegram चैनल पे इस लेटेस्ट वर्जन Alight Motion को पिन कर दिया है, तो Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर सिंपली डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने इस वीडियो का एडिटिंग के लिए जितना भी material, template, beat mark, project सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, सिंपली जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको हमारे टेम्पलेट, मटेरियल या बीट मार्क प्रोजेक्ट कुछ भी डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो उसके भी ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस वीडियो को जाकर देख लेना कि मेरे टेम्पलेट या मटेरियल्स को कैसे डाउनलोड करते हैं। तो गाइस, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक बीट मार्क प्रोजेक्ट का लिंक मिल जाएगा। सिंपली बीट मार्क प्रोजेक्ट के लिंक पे क्लिक करके इसको Alight Motion एप्लीकेशन में इंपोर्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे इंपोर्ट के ऑप्शन में क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह से प्रोजेक्ट ओपन होके आ जाएगा। अभी देख सकते हो गाइस, कुछ इस तरह से आपको सॉन्ग देखने को मिल जाएगा। ओके, यहाँ पे सॉन्ग देख सकते हो और इधर जितने भी गाइस बीट्स हैं इन सभी बीट्स में आपको अपनी फोटोज़ को ऐड करना होगा। ओके गाइस, अब अब यहाँ पे करना क्या है गाइस, ठीक है, सिंपली सबसे पहले एक चीज़ और करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रीसेट का एक लिंक मिल जाएगा। तो जैसे अभी आपने बीट मार्क प्रोजेक्ट को इंपोर्ट किया था वैसे ही आपको इस प्रीसेट को भी इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ पर गाइस मैं बैक हो जाऊँगा और यहाँ पर प्रोजेक्ट के ऑप्शन में क्लिक करके इस प्रीसेट में आ जाऊँगा। मैंने पहले से इंपोर्ट करके रखा हुआ है। तो फर्स्ट में देख सकते हो गाइस, यहाँ पे बर्थडे वाली प्रीसेट मिल जाएगी। तो टैक्स वाली प्रीसेट को आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके गाइज यहाँ से बैक हो जाना है और उसी प्रोजेक्ट में आ जाना है जिसमें एडिटिंग कर रहे हो। ओके गाइज, अब यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके और इस ये वाली शेप की यानी शेप को सिलेक्ट कर लेना है और थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंप्रेशन एरिया कर लेना है। अब इसकी ड्यूरेशन को गाइज यहाँ तक आपको यहाँ तक कर देना है, ठीक है, यहाँ तक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर कलर एंड फिल के ऑप्शन में आके सिंपली इसकी कलर जो है आपको यहाँ पे वाइट ऐड कर लेना है। आप यहाँ पे जो भी कलर ऐड करना चाहते हो अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। मैंने व्हाइट किया था तो व्हाइट ही यहाँ पे रहने देते हैं। ओके गाइस, अब आपको करना क्या है, फिर से यहाँ पर गाइस प्लस की आइकन पर क्लिक करके और यहाँ से सॉरी गाइस यहाँ पर पहले एक काम करते हैं, फिर से इसी प्रीसेट में आ जाएंगे, ठीक है। प्रीसेट में आने के बाद में गाइस यहाँ पे इसको क्लिक कर लेना बर्थडे वाले को, ठीक है। और प्लस की आइकन में क्लिक करके यहाँ से कॉपी लेयर कर लेना है, ठीक है। कॉपी लेयर करने के बाद में गाइस यहाँ पर सिंपली आपको इसी प्रोजेक्ट में आ जाना है और यहाँ से प्लस के आइकन में क्लिक करके पेस्ट लेयर कर देना है, ठीक है। तो देखो कुछ इस तरह से बर्थडे वाला इफेक्ट जो हमारा आ जाएगा। अगर आपके पास में ये Font नहीं होगा तो Font का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस Font को ऐड कर लेना, ठीक है। कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। फिर से आगे आ जाएंगे, प्लस पे क्लिक करके फिर से यहाँ से पेस्ट लेयर कर लेंगे। दूसरी वाली जो गाइस हमारे बर्थडे वाला जो है इसको ऐड कर लेंगे, ठीक है। अब गाइस आपको करने क्या है, इसको क्लिक कर लेना है। टाइमर की ऑप्शन में आके इसकी टाइमर को कुछ इस तरह से आपको कम कर लेना है, ठीक है। यहाँ तक कर लेना है, ठीक है। ज़्यादा होगा तो कम कर लेना कुछ इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करके भी कर सकते हो, ठीक है। फिर से बैक हो जाना है, यहीं पे आके फिर से प्लस पे क्लिक करके पेस्ट लेयर कर देना। फिर से एक बर्थडे वाला गाइस यहाँ से हम ऐड कर देंगे। अब आपको करना क्या है, सिंपली इसको क्लिक कर लेना है, ठीक है। फिर से टाइमर के ऑप्शन में आके इसकी टाइमर को कम करके यहाँ तक कर लेना है गाइज, ओके। जैसे कि देखो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, यहाँ तक कर देते हैं, ठीक है गाइज। अब यहाँ तक गाइज हमारा हो चुका है। अब एक चीज़ और ध्यान रखना है यहाँ पे, इसकी अगर आप कलर चेंज करना चाहते हो, देखो जैसे कि यहाँ पर रेड कलर आपको देखने को मिल रहा होगा तो इस पर क्लिक कर लेना है। इफेक्ट में आ जाना, यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन मिल जाएगा स्ट्रैप्स का, इसको क्लिक कर लीजिएगा, ओके। यहाँ पर देखो रेड मिल जाएगा तो इसको आप ग्रीन करोगे तो ग्रीन शो हो जाएगा। इसी तरह से नीचे वाले को भी क्लिक कर लेना है और यहाँ पर अगर आप ग्रीन शो करना चाहते हो तो ग्रीन ऐड कर लेना है, ठीक है। देखो कुछ इस तरह से गाइस आपको अपनी लिरिक्स की टेक्स्ट की कलर को चेंज कर सकते हो, ओके। फिर से गाइस यहाँ पर क्या करना है, प्लस पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो इस प्लस पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा एलिमेंट का, ठीक है, इसको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो गाइस मैंने कुछ एलिमेंट को डाउनलोड कर रखा है। अगर आपके अंदर यानी कि गाइस आपके फ़ोन के अंदर में या आपके Alight Motion में गाइस ये एलिमेंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो सिंपली डाउनलोड एलिमेंट्स की ऑप्शन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर गाइस आपको बहुत सारे एलिमेंट्स दिख जाएगा। मैंने ये यहाँ पे dot brush, line brush one और डबल डॉट ब्रश, ये जो तीन है मैंने गाइस यहाँ पे एलिमेंट को डाउनलोड किया हुआ है। तो बैक हो जाऊंगा, ठीक है। पहले यहाँ पे फर्स्ट वाले एलिमेंट को मैं ऐड कर लूँगा, ठीक है। यहाँ पर कलर एंड फील के ऑप्शन में आके यहाँ से ब्लैक कलर को सिंपली ऐड कर लेंगे, ओके। अब इसकी ड्यूरेशन को गाइस यहाँ पर बर्थडे वाले तक यहाँ तक हम यहाँ पर कर देंगे, ठीक है। अभी गाइस यहाँ पर सॉरी गाइस फिर से यहाँ पर इसी में आ जाता हूँ गाइस, सॉरी बैक हो गया। अब इसको गाइस कुछ इस तरह से मैं यहाँ तक पहले स्टार्टिंग में कर लेता हूँ और ये जहाँ तक बर्थडे वाली गाइस हमारे टैक्स रहेगा यहाँ तक इसकी ड्यूरेशन को कर देंगे, ठीक है गाइस। अभी थोड़ा सा स्लो प्ले होगा, अभी आपको इसको फिक्स करना होगा। फिर से पहले प्लस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ से गाइस एलिमेंट्स की ऑप्शन में आके यहाँ से कोई भी एक और को सिलेक्ट कर लेना। तो मैं राउंड वाला किया था, डॉट ब्रस्ट वाला, तो इसको सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर से कलर एंड फील के ऑप्शन में आके ब्लैक कलर को ऐड कर लेंगे अब इस वाले एलिमेंट की भी ड्यूरेशन को आपको यहाँ तक कर लेना है, ठीक है गाइस। सो फाइनली कुछ इस तरह से आपको कर लेना है। अब जहाँ से आपके लिरिक्स की यानी कि बीट रहेगा वहीं पे आके इस एलिमेंट में बीच में कट लगा देना कुछ इस तरह से, ठीक है। फिर से दूसरी वाला जो लिरिक्स रहेगा वहाँ पे भी आके बीच में एलिमेंट्स में कट लगा देना है, ठीक है गाइस। अब देखो आपकी जो एलिमेंट्स है कुछ इस तरह से इफेक्ट देगी आपकी जो हैप्पी बर्थडे वाली टैक्स है इसके ऊपर, ठीक है। अब आपको करना क्या, बैक हो जाना है। बैक होने के बाद में इसी प्रीसेट में गाइज आ जाएंगे फिर से, ठीक है। अब यहाँ पे एलिमेंट्स वाली जो हमारा है इसको क्लिक कर लेंगे, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके अब इसकी जो है कॉपी इफेक्ट कर लेंगे और उसी प्रोजेक्ट में आ जाएंगे जिसमें एडिट कर रहे हैं। अभी गाइज एक एक करके एलिमेंट्स पे क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट कर लेना, नेक्स्ट एलिमेंट पे भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना, ठीक है। गाइज देखो इस वाले एलिमेंट्स में हमने रेड और यहाँ पर दोस्तों दूसरी कलर ऐड कर रखा है। तो जैसे आपने बर्थडे वाले गाइज लिरिक्स पे यानी कि जो कलर चेंज किया था वैसे आपको एलिमेंट्स वाले पे भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके स्ट्रैप्स में आ जाना है और कलर यहाँ पर ग्रीन ऐड कर लेना है, ठीक है। क्योंकि गाइज हमारा जो लिरिक्स का टेक्स्ट का जो कलर है ग्रीन है तो इसको भी ग्रीन ऐड कर लेंगे। उसी तरह से ऊपर वाले एलिमेंट्स को भी क्लिक कर लेना है, स्ट्रैप्स में आ जाना है और यहाँ पर कलर जो है आपको ग्रीन ऐड कर लेना है। जो भी अपने हिसाब से गाइज ऐड करना चाहते हो, जो भी आपको अच्छा लग रहा है अपने हिसाब से गाइज यहाँ पर कलर को ऐड कर सकते हो, ठीक है। मैंने एग्जाम्पल के लिए दिखा दिया कि गाइज लिरिक्स की कलर को कैसे चेंज करते हैं, एलिमेंट्स की कलर को कैसे चेंज करते कर सकते हैं, तो कुछ इस तरह से आपको कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में गाइस फिर से नेक्स्ट वाली पे भी क्लिक कर लेना, एलिमेंट्स पे इफेक्ट में आकर थ्री डॉट पे आकर पेस्ट कर लीजिएगा, नेक्स्ट पे भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना है, ठीक है। तो कुछ इस तरह से गाइस यहाँ पर एलिमेंट्स पे इफेक्ट लगा लेना है, लिरिक्स की टेक्स्ट को लिख लेना है, लिरिक्स पे इफेक्ट को लगा लेना है। तो कुछ इस तरह से गाइस यहाँ तक देख सकते हो आपकी जो बर्थडे वाली जो गाइस यहाँ पे डायलॉग्स है या जो भी बोल सकते हो ये है हमारा यहाँ तक बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ फोर सेकंड के बाद इधर जितने भी बीट्स देख रहे हैं गाइस आपको सभी इन बीट्स में फोटोज़ को ऐड करना होगा, ओके। तो यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आकर फोटोज़ को ऐड कर लेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंप्रेशन एरिया करके फोटोज़ को जूम कर लेना है, मूव एंड ट्रांसफर में आकर यहाँ पे बीच में फोटो को सिलेक्ट करके फिक्स कर लेंगे, ठीक है। बैक होके इस ऑप्शन में क्लिक करोगे तो बीट तक आ जाएगा, Beat Mark तक। बाकी इस ऑप्शन में क्लिक करके फोटोज की एक्स्ट्रा पार्ट को ट्रिम कर लेना है। फिर प्लस पे क्लिक करके मीडिया की ऑप्शन में आकर नेक्स्ट फोटोज़ को ऐड कर लेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंप्रेशन एरिया करके मूव एंड ट्रांसफर में आके इसको बीच में फिक्स कर लेना है। कुछ इस तरह से फोटोज़ को जूम करके यहाँ पे फिक्स कर लेना, ओके। फिर से इस ऑप्शन में आके एक्स्ट्रा पार्ट को ट्रिम कर लेना, फिर प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आके नेक्स्ट फोटोज़ को ऐड कर लेना। कुछ इस तरह से इसको भी गाइस फुल स्क्रीन कर लेना है। फुल स्क्रीन करने के बाद में भी यहाँ पर जहाँ तक Beat Mark है इसका यहाँ तक आके एक्स्ट्रा पार्ट को ट्रिम कर लेना है। सो I hope guys आप समझ गए होंगे। पहले आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से इफेक्ट को कॉपी करके लगा लेना है, बर्थडे वाला गाइज यहाँ पर टैक्स लिख लेना है, एलिमेंट्स वगैरह ऐड कर लेना है और इधर जितने भी फोटोज गाइज यानी Beat Mark आपको देखने को मिल रहा है इन सभी Beat Mark में आपको अपनी फोटोज़ को ऐड कर लेना है। तो चलिए गाइज पहले यहाँ पर मैं फोटोज़ को ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इफेक्ट को कैसे लगाना है। तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक जरूर वॉच करते रहना। सो फाइनली गाइज यहाँ पर मैंने सभी फोटोज़ को ऐड कर दिया है। तो कुछ इस तरह से आपको पहले फोटोज़ को ऐड कर लेना है, ओके।
अब गाइस जिस प्रीसेट को हमने इंपोर्ट किया था उसी में आ जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह से हमने टैक्स वाली तो गाइस इफेक्ट लगा लिया है। अब यहाँ पे फर्स्ट में फोटोज़ वाली मिल जाएगी, सेकंड में भी फोटोज़ वाली। ओके, अब आपको क्या करना है, फोटोज़ वाले पे क्लिक करके इफेक्ट में आकर थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके बैक हो जाना है और उसी प्रोजेक्ट में आ जाना है जिसमें एडिटिंग कर रहे हो। ओके गाइस, अब यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ तक हमारा फोटोज़ होगा। ओके, तो यहाँ तक आ जाते हैं गाइस, ठीक है। फर्स्ट फोटोज़ पे क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट कर लेना गाइज और सेकंड फोटो को छोड़ देना है, ठीक है। फिर से गाइज यहाँ पर फोटोज़ को क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे पेस्ट कर लेना, दूसरी फोटो को भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना है। फिर से इस वाले फोटोज़ को भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना। ओके गाइज, फिर से इस फोटो को छोड़ देना है। फिर से गाइज यहाँ पर क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे पेस्ट कर लेना है। फिर से गाइज इस फोटोज़ को भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना। फिर से गाइज इस फोटो को छोड़ देना है और यहाँ पर गाइज क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो गाइज कुछ इस तरह से आपको इधर भी क्लिक करके लगा लेना है और यहाँ पर गाइज फिर से इधर फोटोज़ को छोड़ देना है। फिर से गाइज इधर भी क्लिक करके आपको लगा लेना है। तो गाइज जैसे जैसे कि गाइज यहाँ पर आपको टोन आते जाएगा सॉन्ग की, जो आप बोल सकते हो गाइज एक ट्यून जो इसमें आएगा उस हिसाब से आपको बस फोटोज़ वगैरह पे इफेक्ट को लगा लेना है अपने हिसाब से, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे बीट्स है तो गाइज आपको एक एक करके सुन लेना है और जहाँ जहाँ पर जो इफेक्ट लगाना अपने हिसाब से गाइज यहाँ पर सिंपली क्लिक करके लगा लेना है, ठीक है। लगाने के बाद में गाइज आप फिर से बैक होकर उसी प्रीसेट में आ जाएंगे और उसके बाद में गाइज यहाँ पर देख सकते हो दूसरी वाली जो हमारा यहाँ पे है, ठीक है, इसको क्लिक कर लेंगे, ठीक है। अब इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके कॉपी इफेक्ट करके गाइज फिर से बैक हो जाएंगे और उसी प्रोजेक्ट में आ जाएंगे जिसमें एडिटिंग कर रहे हैं। ओके गाइज, अब यहाँ पर थोड़ी सी और आगे आ जाएंगे और जिस जिस फोटोज़ पे गाइज हमने इफेक्ट को नहीं लगाया अब आपको उस फोटोज़ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। इफेक्ट में आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट कर लेना है। फिर से हमने इस तीनों फोटोज़ पे लगा रखा था, फिर से इस फोटोज़ पे नहीं लगाया था, क्लिक कर लेंगे, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेंगे। फिर से गाइज यहाँ पर एक फोटोज़ को हमने छोड़ दिया था, दो फोटोज़ को भी छोड़ दिया था, थर्ड नंबर में गाइज यहाँ पर फोटोज इसको भी क्लिक कर लेना, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेना। ओके सो गाइज फिर से इधर भी क्लिक कर लेंगे, इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेंगे। सो गाइज इधर भी क्लिक करके इफेक्ट में आके पेस्ट कर लेंगे। तो गाइज कुछ इस तरह से जैसे जैसे ट्यून आते जाएगा वैसे वैसे आपको यहाँ पे इफेक्ट को बस अपने हिसाब से लगा लेना है, ठीक है। तो गाइज एग्जाम्पल के लिए मैंने आपको दिखा दिया है, तो अब दिखा मैं मतलब कि अब आपको प्ले करके स्टेटस को दिखाता हूँ। कुछ इस तरह से गाइज यहाँ पर आपकी टैक्स प्ले होते हुए दिख जाएगा। Then इधर जितने भी आपने फोटोज़ को ऐड किया इन सभी फोटोज़ में कुछ इस तरह से इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा गाइज। ओके, अब यहाँ पर क्या करना है, जहाँ से आपकी फोटोज़ प्ले होगी गाइज यहाँ तक आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आके सिंपली हम अपनी गैलरी में आ जाएंगे। गैलरी से गाइज यहाँ से एक ब्लू स्ट्रोक पीएनजी को सिंपली पहले ऐड कर लेते हैं गाइज। ओके, तो यहाँ पर सिंपली गाइज ऐड कर लेते हैं इस ब्लू स्ट्रोक पीएनजी को। तो यहाँ पर गाइज वेट और गाइज फाइनली यहाँ पर इसको ऐड कर लेंगे। ओके, अब इसकी ड्यूरेशन को वीडियो को पूरी एंड तक कर देना है। अब आपको इसको क्या करना है, colour sorry move and transfer में क्लिक करके सेकंड ऑप्शन में क्लिक करके इसको रोटेट करके माइनस वन एट्टी डिग्री कर लेना है, ठीक है, माइनस कर लेना है। अब इसको क्लिक करके कुछ इस तरह से जूम कर लीजिएगा। फर्स्ट ऑप्शन में क्लिक करके इसको नीचे की तरफ ला के रख लेना है गाइज। ओके, यहाँ पर कुछ इस तरह से बैक हो जाएंगे। अब यहाँ पे इसी पे क्लिक कर लेना है, ब्लू स्ट्रोक पीएनजी पे इफेक्ट में क्लिक करके एड इफेक्ट पे क्लिक कर देना है। कलर एंड लाइट की ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा हुई शिफ्ट का, ठीक है, इसको सिलेक्ट कर लेना है और स्टैंडर्ड सेटिंग्स की ऑप्शन में क्लिक कर लेना है, ठीक है। अब इस ब्लू स्ट्रोक पीएनजी के स्टार्टिंग में एक प्लस की आइकन लगा देना है और आपको इसकी लास्ट में आ जाना है, ठीक है। तो लास्ट में आ जाएंगे और लास्ट में एक पी, मतलब प्लस के आइकन लगा लेना है, ठीक है। और इसको थ्री एक्स तक कुछ इस तरह से बढ़ाते हुए चले जाना है, जब तक थ्री एक्स ना हो तब तक आपको यहाँ पे बढ़ा लेना है, ठीक है। तो गाइज फाइनली यहाँ तक हमने थ्री एक्स तक कर लिया है, ठीक है। अब बैक हो जाएंगे। बैक होंगे तो गाइज यहाँ पर एक चीज़ आप देख लोगे कि जो हमने इफेक्ट लगाया कुछ इस तरह से कलर चेंज होते जाएगा आपकी यहाँ पे जो हमने अभी पीएनजी लगाया है, ठीक है। अब यहाँ पे इस पर क्या करना है, प्लस पे क्लिक करके मीडिया के ऑप्शन में आके बर्थडे वाला गाइज यहाँ से पीएनजी को सिंपली ऐड कर लेंगे। ओके, मूव एंड ट्रांसफर में क्लिक करके थर्ड ऑप्शन में क्लिक करके कुछ इस तरह से जूम कर लेना। अब फर्स्ट ऑप्शन में क्लिक करके इसको नीचे की तरफ ला के रख लेना है कुछ इस तरह से। ओके, अब इसको वीडियो को पूरी एंड तक कर लेना है। सो फाइनली गाइस अब जो हमारा whatsapp status का वीडियो है कुछ इस तरह का birthday status वीडियो बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सो गाइस जितना भी मटेरियल मैंने इस वीडियो के एडिटिंग के लिए यूज किया है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो सिंपली जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी गाइस वीडियो को पूरी एंड में आ जाना है और यहाँ पर देख लेना जो आपने इफेक्ट वगैरह लगाया अच्छे से लग गया कि नहीं। यहाँ पर मैंने कुछ ही फोटोज़ पर लगाया था, दिखा सकता हूँ गाइस, यहाँ पर कुछ ही फोटोज़ पर मैंने लगाया था एग्जाम्पल के लिए। सो गाइस अब आपको करना क्या है, यहाँ पे इस ऑप्शन में क्लिक करके इस वीडियो को फुल एचडी में गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो गाइस वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर करना। तो गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।